हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल। आज हम लोग बात करने वाले हैं FL Studio में Music Production Course Lecture 7 में हम लोग बात करेंगे थर्ड पार्टी VST plugins जो होते हैं उनको इंस्टॉल करने के बाद अपने FL Studio DAW में उसको कैसे लेकर के आएँ और उसको कैसे एक्टिव करें। तो ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपना FL Studio खोल लेता हूँ, मेक श्योर आपने भी खोल लिया होगा। तो जैसे कि आपने इंस्टॉल कर लिए हैं, डाउनलोड करके वो सब इंस्टॉल कर रखा है, लेकिन वो आपको यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं। इंस्ट्रूमेंट वाले इसमें आएंगे चैनल रैक में, यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट वाले शो नहीं हो रहे हैं और यहाँ पर एफएक्स वाले शो नहीं हो रहे हैं। तो उनको कैसे हम लोग अपने FL Studio में असाइन करवाएंगे। तो ठीक है, सबसे पहले आप लोग FL Studio open कर लेना और देखते रहना मैं क्या-क्या करने वाला हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जाएंगे ऑप्शन में, ये file, edit, add, pattern, view और ऑप्शन, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आप देखेंगे मैनेज प्लगइन पे, मैनेज प्लगइन पे हम लोग क्लिक कर देंगे। जब हम मैनेज प्लगइन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप की विंडो हमारे सामने आ जाएगी। मैंने सारे कर रखे हैं इसलिए मेरे को ऑलरेडी ये दिखा रहा है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ जब आप करो, जब आपके उसमें नहीं होंगे जो प्लगइन्स वो इस तरह से आ सकते हैं। यहाँ पर आएंगे फाइंड प्लगइन्स पे हम लोग क्लिक कर देंगे। जब हम फाइंड प्लगइन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे स्कैन होने ये शुरू हो जाते हैं। यहाँ पे स्कैनिंग होनी शुरू हो गई है सारे प्लगइन्स। अ, मेरे ऑलरेडी स्कैन हैं तो मेरे को जल्दी इतनी जल्दी दिखा रहा है, लेकिन आपके नहीं होंगे, फर्स्ट टाइम आप करोगे तो काफ़ी टाइम लग सकता है। तो वेट कीजिए जब तक वो स्कैन नहीं होता। होने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे अनचेक का ऑप्शन होता है, इस पर हमें चेक करना होता है। जितने भी सारे प्लगइन्स हैं आप उसको एक एक करके ऐसे करके चेक कर लीजिए। ये अनचेक है, मैं चेक कर लेता हूँ इस तरीके से। तो जब आप इसको चेक कर लेंगे तो इस तरह से आप सारे प्लगइन्स जितने भी हैं मैंने कर रखे हैं, मेरे उसमें ऑलरेडी हैं, लेकिन अगर आप करेंगे तो वो आपके ऐड हो जाएंगे FL Studio में। ये मेरे सारे प्लगइन्स हैं, मैंने ऐड कर रखे हैं। जब आप इस सबको चेक कर लेंगे, मतलब राइट क्लिक कर देंगे इन सब पे, तो ये सारे आपके FL Studio में आ जाएंगे। फिर क्या करना है, यहाँ से हमें कर देना है कट। उसके बाद यहाँ पे चैनल रैक पे आना है, ऐड करेंगे कोई भी इंस्ट्रूमेंट पे, तो यहाँ पे जो भी आपके इंस्ट्रूमेंट वाले प्लगइन्स होंगे वो आपके यहाँ पे चैनल रैक वाले ऑप्शन में आ जाएंगे, और जो एफएक्स वाले मिक्सिंग मास्टरिंग वाले होंगे वो आपके यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो बहुत इजी होता है। कुछ लोग कहते हैं कि मेरे, आ, मेरे पास ये वाला प्लगइन नहीं आ रहा, वो वाला प्लगइन नहीं आ रहा, तो वो सिंपल सिंपल यही होता है कि आप यहाँ पर जाओ और यहाँ पर देख लो आपने कौन सा चेक नहीं कर रखा। अगर इंस्टॉक प्लगइन है, कई बार ऐसा होता है इंस्टॉक प्लगइन में मैंने ये वाला फ्रूटी वोकोडर कई बार मैंने अनचेक रहता है, तो इसको जब हम चेक कर देंगे तो हमारे FL Studio में असाइन हो जाएंगे। तो यही था मेरा आज का ट्यूटोरियल कि हम लोग, अ, VST third party plugins को किस तरह से अपने FL Studio में असाइन करवाते हैं। तो कैसा लगा ट्यूटोरियल, अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना। Thank You So Much guys, keep supporting, love you all.